Hello everyone, this is Shobhit Nirwan. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसी स्ट्रेटेजी के बारे में, एक ऐसे तरीके के बारे में जिससे कि आप कम समय में मैक्सिमम Syllabus कंप्लीट कर सकते हो, कम समय में आप मैक्सिमम आउटपुट निकाल के ला सकते हो। यही स्ट्रेटेजी आज इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं, ध्यान से सुनते रहना। देखो यार, कुछ टाइम पहले मैंने अपनी इंजीनियरिंग कंप्लीट करी है और इंजीनियरिंग में ना आप इंजीनियरिंग के अलावा बतेरी बहुत सारी चीजें सीख जाते हो। जैसे जब मैं फर्स्ट ईयर में गया तो मैंने सोचा अच्छे से पढ़ाई करेंगे, अच्छे से Syllabus कंप्लीट करेंगे, अच्छे से हर चीज रिवाइज करेंगे, अच्छे नंबर लेके आएंगे। वहीं सेकंड थर्ड फोर्थ सेमेस्टर में मैंने और बहुत सारी चीजें शुरू कर दी थी, तो पढ़ाई के लिए कम टाइम मिलता था, पर इसके बावजूद हमारे नंबर बहुत अच्छे आ जाते थे। जैसे अगले दिन एग्जाम है तो पिछली रात को पढ़ना शुरू करा, थोड़े घंटे हम पढ़े और एग्जाम देके आए और अच्छे नंबर आ गए। तो क्या तरीका हम यूज करते थे, क्या स्ट्रेटेजी हम यूज करते थे जिससे कि हम कम टाइम में अपना Syllabus कंप्लीट करके अच्छा स्कोर कर लेते थे। वही स्ट्रेटेजी आपको मैं यहाँ पे बताने वाला हूं, जिससे कि अगर आपके पास अभी कम टाइम है, आप टेंथ बोर्ड के देने वाले बच्चे हो या 12th बोर्ड देने वाले बच्चे हो या कोई भी क्लास के बच्चे हो, आपको लग रहा है आपके पास बहुत कम टाइम है और आपको Syllabus कंप्लीट करना है, तो आप यही स्ट्रेटेजीज यूज करके अपने Syllabus को कंप्लीट कर सकते हो। शुरुआत करते हैं, ध्यान से सुनते रहना, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। सबसे पहली चीज, जब भी हमें लगता था ना कि यार हमारे पास टाइम नहीं है और हमें लग रहा है ये इतना बड़ा चैप्टर इसको कंप्लीट नहीं कर पाएंगे, तो हम उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस एनालाइज करते थे। यही सेम चीज मैंने अपने क्लास 12th के मैथ्स के बोर्ड्स में अपनाई थी। मेरे पास मैथ्स के बोर्ड्स के लिए बहुत कम टाइम था, हमारा उस समय और बहुत सारी चीजें थी भाई, कोचिंग वोचिंग के एग्जाम वगैरह चलते थे। तो मैंने को दिखा कि यार मैथ्स का बोर्ड में मेरे पास कम टाइम है, तो मैंने क्या करा, मात्र एनसीईआरटी और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करे। एनसीईआरटी और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने के मात्र ही मेरे 95% आ गए थे अपने मैथ्स के एग्जाम में। 95 मैंने स्कोर करा था 100 में से। तो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो होते हैं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं आपके बोर्ड्स के लिए, भले आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। हम देखते थे कि भाई कौन कौन से तरह के क्वेश्चंस जो हैं इस चैप्टर में से आए हुए हैं और उसी तरह के क्वेश्चंस को हमने प्रैक्टिस कर लिया, उन्हीं कॉन्सेप्ट्स को हमने प्रैक्टिस कर लिया और हम क्वेश्चन में देखा, पेपर दे के आ गए और हमने देखा वैसे क्वेश्चन आए, हमने कर दिए। तो आप क्या करो, आपको अगर लग रहा है कोई ऐसा चैप्टर है जो आप अभी आपके पास टाइम नहीं है कंप्लीट करने का, उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस उठाओ, उनको एनालाइज करो और देखो किस किस तरह के टॉपिक हैं उस चैप्टर से पूछने वाले। उन टॉपिक को पढ़ के बस उनके वाले प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को अच्छे से अटेम्प्ट करके आप एग्जाम देके आ जाना, उसमें आपको वैसे ही क्वेश्चंस रिपीटेड दिखेंगे। सीबीएसई हमेशा ये पैटर्न फॉलो करता है। तो पहली चीज, जो भी चैप्टर आपसे नहीं हो पा रहा है, आपको लग रहा है कम टाइम है, उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस एनालाइज करके, अच्छे से एनालाइज करके, उन टॉपिक को पढ़ के, उनके क्वेश्चन करके एग्जाम चले जाना। पक्की बात है वैसे क्वेश्चंस रिपीट होंगे। ये पहली चीज है। दूसरी चीज, हमेशा वीडियोस को ज्यादा प्रेफरेंस दो एज कंपेयर टू टेक्स्ट। हमारी भाई इंजीनियरिंग में इतनी मोटी मोटी बुक होती थी, आर डी शर्मा उसके सामने कुछ नहीं है। तो हम क्या करते थे, हम देखते थे भाई इतना टाइम तो है नहीं, रात भर अगर मैं कॉपी पढ़ने लग गया या बुक पढ़ने लग गया तो मैं अगले दिन एग्जाम दे के आऊंगा या बुक पढ़ते रह जाऊंगा। तो हम देखते थे यूट्यूब पे किस ले, किसने इसको बहुत कम टाइम में वीडियो में समझा रखा है। अब या तो आपके पास ऑप्शन है कि आप वीडियो देख लो वन शॉट वाली जो 10 घंटे की है, या आपके पास उसी वीडियो का एक ऑप्शन है कि आप तीन चार घंटे में उसको कंप्लीट कर लो। तो आप उठाना ये तीन चार घंटे वाली। क्यों भैया, इसमें कम चीजें नहीं पढ़ाई जाएंगी? नहीं नहीं नहीं, चीजें दोनों में सेम पढ़ाई जाएंगी, बस इसमें क्या है धीरे धीरे आराम आराम से डीपली पढ़ाया जाता है, इसमें जल्दी जल्दी टू द पॉइंट पढ़ाया जाता है। पर भैया अगर मेरे को कुछ ना समझ में आया, ना समझ में आया, मान लो आप कोई चैप्टर उठाया, उस चैप्टर का मान लो आपको एक छोटा सा टॉपिक नहीं समझ में आ रहा है इस वीडियो में, तो खाली उस टॉपिक की, खाली उस टॉपिक की अलग से वीडियो देख लो। हम यही चीज करते थे, हम देखते थे कि यार इंजीनियरिंग में मान लो कोई एक चैप्टर है, तो उस चैप्टर का किसने एक्सप्लेनेशन वीडियो बना रखी है, हमने उस वीडियो को देख लिया, उस वीडियो से जितना समझ में आया ठीक है, कुछ थोड़ी बहुत चीजें हमें नहीं समझ में आई तो हमने दूसरी खाली उस चीज की एक वीडियो देख ली, समझ में आ गया। तो ये तरीका अपनाओ, वीडियोस को ज्यादा प्रेफरेंस दो। इस समय हमारा इतना टाइम नहीं है कि हम बैठ के पूरी एनसीईआरटी रीड करेंगे, हम बैठ के पूरी रिफ्रेशर बुक करेंगे, नहीं नहीं नहीं, एक वन शॉट वीडियो उठाई, वन शॉट वीडियो उठाने के बाद उसमें जो जो समझ में आ रहा है ठीक है, कुछ पार्ट नहीं समझ में आ रहा तो खाली उस पार्ट की वीडियो देख लो। हमेशा यूट्यूब पे आपको छोटे छोटे पार्ट्स की वीडियो मिल जाएगी। तो वीडियोस को ज्यादा प्रेफरेंस दो, वन शॉट वीडियोस हमेशा आपको बहुत काम आएंगी। जिस भी टीचर से अच्छा लग रहा है उस टीचर से देखो, उस टीचर के आप वन शॉट वीडियो देखो। नोट्स के लिए फिजिक्स की सारी डेरिवेशन मैंने दे रखी है चैनल पे अपने हाथ से लिख के, इससे बेहतरीन डेरिवेशन मैं डंके की चोट पे कह सकता हूं कोई नहीं देगा पूरे यूट्यूब पे। मैंने अपने हाथ से लिख रखी है, आपके लिए आसान भाषा में लिख रखी है, बुकिश लैंग्वेज नहीं है। तो आपको फिजिक्स की सारी डेरिवेशन हो गई, केमिस्ट्री की सारी रिएक्शंस हो गई, नेम रिएक्शंस हो गई, कन्वर्जन्स हो गए, ये सारी चीजें मैंने पीडीएफ में आपको आईपैड पे हाथ से बना बना के दे रखी हैं। बहुत प्यारी हैं, डाउनलोड करो, यूज करो और उसको यूज करके उसको रट लो, वही आपके एग्जाम में आएंगी। क्या मेरी बात समझ में आ गई? वो सारी इंपॉर्टेंट डेरिवेशन, वो सारी इंपॉर्टेंट केमिकल रिएक्शंस मैंने डाल रखी हैं, वो आप यूज कर सकते हो। तो वीडियोस को ज्यादा प्रेफरेंस दो, वीडियो से आपको पूरा ओवरव्यू हो जाएगा इस चैप्टर में क्या चीजें बताई जा रही हैं। ये बात हो गई दूसरी। तीसरी चीज पे अगर हम आए तो तीसरी चीज होती है कि हमेशा ना लिख लिख के याद करने की कोशिश करो। हमारे पास बहुत कम टाइम होता था एग्जाम के टाइम पे, अगले दिन एग्जाम है, फिर भी मैं कोशिश करता था कि एक रफ पेज ले लिया और जो भी मैंने पढ़ा उसको जल्दी से लिख लिख के याद करा, ऐसे रिकॉल कर करके कि क्या पढ़ा था, अच्छा ये पढ़ा था, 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 ये पढ़ा था। इससे क्या होता है, पहली चीज आपकी कंसंट्रेशन बनी रहेगी। नहीं तो क्या होता है, हम ऐसे जैसे अब ये वीडियो देख रहे होंगे, कुछ बच्चे देख रहे होंगे ऐसे लेट के देख रहे हैं, तो क्या कंसंट्रेशन नहीं बन रहा है। कंसंट्रेशन कब बनेगा, जब आप अपने हैंड्स को इसमें इन्वॉल्व करोगे। तो आपने लिखना शुरू करा कि अच्छा यार सब क्या, आपने मान लो आधे घंटे की वीडियो देखी, आधे घंटे की वीडियो देखने के बाद आपने हर चीज को रिकॉल करा। ये बहुत बढ़िया मेथड होता है। आधे घंटे की वीडियो देखो, एक पेपर ले लो, रिकॉल करो, अच्छा ये पढ़ा, फिर उसके बाद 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 ये पढ़ा। बेस्ट मेथड, हमेशा मेरे को बहुत काम आया था अपनी इंजीनियरिंग के टाइम में। मैं कोई एक वीडियो देखता था, उस टॉपिक को बस जल्दी से कर लिया, फिर उसके बाद अगले दिन उठ के जब मेरा एग्जाम है उससे पहले वापस से एक ब्लैंक पेज लिया और सोचा कि अच्छा ये पढ़ा था, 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 ये पढ़ा था। दो बार मैंने रिकॉल कर लिया, अब मेरे दिमाग में बैठ गया वो, बस अगले दिन जाऊंगा एग्जाम में अपनी भाषा में लिख के आऊंगा, नंबर आ जाते थे। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो हमेशा लिख कर आप हर चीजों को याद करो। लिख के याद करने में साइंटिफिक प्रूफ है, रिकॉल करने में, लिख के याद करने में आपको अच्छे से चीजें याद रहेंगी। ये हो गई आपकी तीसरा पॉइंट। जल्दी मैं आपको वीडियो कवर करूंगा, मेरे को पता है आपके पास टाइम कम है। अगली चीज, अगली चीज होती है कि एटलीस्ट दो सैंपल पेपर आपको जरूर करने हैं हर सब्जेक्ट के। बिना सैंपल पेपर करे रणभूमि में मत चले जाना।
वहां पे जाके अपने आप को धराशायी पाओगे। एटलीस्ट दो कर लो, मैं हमेशा बोलता हूं कम से कम चार पांच करने चाहिए। टॉपर्स को आप उठाओगे, उन्होंने दो दो बुक कंप्लीट कर रखी होती है, पर एटलीस्ट दो जरूर करके जाओ। इससे आपको पता चलेगा कौन से आपके वीक पॉइंट्स है, कहां पे आपका टाइम ज्यादा लगता है, कहां पे आपको चीजें समझ में नहीं आती है, कहां पे आपको एंग्जाइटी होती है। ये सारी चीजें आपको पता चलेगी जब आप टाइम लिमिट में बैठ के तीन घंटे का टाइमर लगाया, एक सैंपल पेपर उठाया, कर लिया। ओसवाल के सैंपल पेपर बेस्ट है, ज्यादा टाइम मत लगाओ कि इधर उधर देखूंगा अलग अलग। मैंने सारी जितनी भी रिसर्च होती है वो आपकी तरफ से कर रखी है। ओसवाल बुक्स के आप ले सकते हो और अलग अलग भी मत लो, मैंने आपको पिछली वीडियो में भी दिखाया था, शायद मैं वापस से दिखा देता हूँ। अलग अलग लेने का कोई फायदा नहीं है, अलग अलग बुक्स आप लोगे, अलग अलग बुक के बढ़िया है कि आप क्या करो, इस तरह से कंबाइंड सैंपल पेपर उन्होंने निकाल दिए। तो आखिरी टाइम पे ये सबसे बढ़िया चीज है। इसमें आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी सबके इसमें कुछ कुछ सैंपल पेपर उन्होंने डाल रखे हैं, उनको कर लेना, सॉल्यूशन दे रखे हैं, उससे आप करोगे आपको समझ में आ जाएगा। तो ये बेस्ट चीज है इस समय लेने के लिए। तो आपने क्या करा, एटलीस्ट दो दो सैंपल पेपर हर एक के करे। इसलिए मैंने वो जो वीडियो बनाई थी, एक वीडियो मैंने बनाई है अभी इससे पिछली, आप चैनल पे देख सकते हो, उसमें मैंने proper day wise time table बना रखा है कि 12 फरवरी को आप ये करोगे, 13 फरवरी को ये करोगे, 14 फरवरी को ये करोगे, 15 को ये करोगे, 16 को ये करोगे, 17 को ये सब्जेक्ट करोगे, 15 को, इस तरह से मैंने सब्जेक्ट्स बांट रखे हैं। उन सारे सब्जेक्ट्स में मैंने दो से ढाई घंटे, तीन घंटे का टाइम स्लॉट जो है वो सैंपल पेपर का निकाल रखा है कि रोज एटलीस्ट कोई एक सैंपल पेपर करना और हर सब्जेक्ट के दो दो कर लेना, ये जरूर करने हैं। इससे आपको पता चल जाएगा किस तरह का पैटर्न सीबीएसई पूछना चाह रहा है, आपको पहले से पता होगा किस तरह का पेपर आपके सामने आने वाला है बोर्ड की परीक्षा में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगली चीज अगर हम आए, अगली चीज होती है हमेशा देखो सर्दियों का टाइम है, सर्दियों के टाइम में बहुत आलस आ रहा होता है, हमें लगता है कि यार क्या हो गया, थोड़ी देर लेट के ही पढ़ लूंगा, वो लेटते लेटते कब नींद आ जाएगी, पूरा दिन खराब हो जाएगा, बहुत बेकार होता है। इस समय टाइम बहुत बड़ा कीमती एसेट है हमारे लिए, तो टाइम को बचाना है हमें। तो उठते ही, सुबह उठते ही अपने फ्रेश फ्रेश हुए, आके चेयर टेबल पे बैठ गए और उस पर ही पढ़ना है। कितनी ही ठंड हो, यहाँ पे ले आओ, यहाँ पे कंबल ले आओ, चेयर पे बैठे बैठे कंबल ओढ़ के फिर उसके बाद बैठ जाओ, बट लेट के नहीं पढ़ना। ये आदत बना लो, आखिरी के कुछ टाइम है, आदत बना लो, चेयर टेबल पे बैठ के ही पढ़ना है। ये बहुत बड़ी मिस्टेक होती है, बहुत बड़ा ब्लंडर होता है जो बच्चे कर रहे होते हैं। चेयर टेबल पे बैठ के पढ़ेंगे और उसके बाद अपना एक बबल बना लो। जैसे कोविड का टाइम हुआ था तो क्या हुआ था, जब आईपीएल वगैरह चल रहे थे तो उनके लिए एक बबल बना दिया था कि यहां से लोग बाहर नहीं जा पाएंगे और वहां के लोग यहां नहीं आ पाएंगे। तो अपना एक बबल क्रिएट कर लो कि आपका ये कमरा है, इस कमरे में सिर्फ मैं बैठूंगा, सिर्फ मैं बैठूंगी, मैं बैठ के पढ़ाई करूंगी, कोई आना नहीं चाहिए, कोई जाना नहीं चाहिए, मैं कहीं नहीं जाने वाला, मैं दुनिया से कटूं कुछ दिनों के लिए, खाना होगा कमरे में आएगा, कुछ भी काम होगा कमरे में आएगा, मैं कमरे से बाहर नहीं जाने वाला, मैं कमरे से बाहर नहीं जाने वाली। तो ये अपना एक बबल क्रिएट कर लो। इससे क्या होगा, आप डिस्ट्रैक्शन से दूर रहोगे। आप कितनी ही पढ़ाई कर रहे हो पर आपने दिन के तीन चार घंटे डिस्ट्रैक्शन में निपटा दिए, रील्स में निपटा दिए, शॉर्ट्स में निपटा दिए, मूवीज में निपटा दिए, वो रिग्रेट रह जाएगा कि यार काश उस समय में पढ़ लेता तो ये जो एग्जाम में क्वेश्चन आ रहा है ये क्वेश्चन हो जाता।
तो वो रिग्रेट हटाने के लिए आपको इन डिस्ट्रैक्शन को काटना पड़ेगा। कुछ समय की बात है, बारहवीं कंप्लीट होना दो, कॉलेज में जाओगे मजे ही मजे करना, कोई नहीं रोकने वाला। अभी अभी कुछ टाइम की तपस्या है बस, कुछ टाइम के आखिरी 10-15 दिन है, इसमें टाइम को जो आपका इतना बड़ा एसेट है इसको अच्छे से यूज करो, अच्छे नंबर आ जाएंगे, दिल को खुशी मिलेगी, रिपोर्ट कार्ड पे आपका ही नाम छपेगा, किसी और का नहीं छपने वाला है। पिचानवे आएंगे तो आपका छपेगा, 60 आएंगे तो भी आपका ही छपेगा, किसी और को फर्क नहीं पड़ने वाला, मात्र आपको फर्क पड़ेगा। तो ये टाइम है, इसको अच्छे से यूटिलाइज करो, अच्छा पढ़ो, ठीक है, जितनी भी चीजें जल्दी जल्दी कवर करने की कोशिश करो। तब तक के लिए भाई पढ़ना है, फोड़ना है, कहर मचा देना, आग लगा देना। मेरी तरफ से कुछ और चीज चाहिए हो तो कमेंट सेक्शन में बताना। आपके शोभित भैया आपके लिए 24/7 खड़े हैं। बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय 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 बाय, जाओ पढ़ लो, पढ़ लो, बाय बाय। अब पढ़ लो, अब कुछ और नहीं करना, सिर्फ पढ़ाई करनी है। बाय।